Hello guys, Stock Market News 4 Earn में आप सभी का स्वागत है। आज है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर। बात करेंगे Motherson Sumi और Hindalco के बारे में। दोस्तों दोनों ही stock में बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है बाइंग साइड पर, और चूंकि यहाँ पर मैं डिस्कस करना चाहूँगा सबसे पहले Motherson Sumi को, तो दोस्तों यहाँ पर Motherson Sumi का जो बावन वीक का हाई है वो 151 का है और इसका करंट मार्केट प्राइस तकरीबन 115 के लगभग है। और यहाँ पर देखिएगा अपने सेटअप पर अगर हम चलते हैं और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप आरएस पर देखेंगे, बेसिकली देखिए दोस्तों आरएस बहुत अच्छा इंडिकेटर है। अगर आप इसको ट्रेडिंग व्यू पर जाकर यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छे आउटकम्स यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। क्योंकि आरएस इंडिकेटर में देखिएगा हम किसी भी stock को कंपेयर करते हैं निफ्टी से, और आप इस चीज़ को देख सकते हैं कि निफ्टी के कंपैरेटिवली यहाँ पर देखिएगा ये जीरो के ऊपर निकलता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यानी कि आपके पास बिल्कुल बेस्ट अपॉर्चुनिटी है अभी खरीदारी करने की। अभी चूंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर जीरो से ऊपर निकलने के बाद इसमें एक अच्छी खासी तेजी जरूर बनेगी और यही वो जगह है जहां पर आपको इसको बाय करना चाहिए, यानी कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन पर आप यहां पर इसको बाय कर सकते हैं। और देखिए यहां पर एग्जिट कब करना होता है, तो देखिए फॉर एग्जांपल मैं आपको बताना चाहूंगा कि देखिए जब ये यहां पर जीरो से ऊपर निकला, यानी कि इस कैंडल पे जिन लोगों ने यहां बाय किया होगा, तो देखिए आप इस चीज को यहां पर देख सकते हैं कि जब ये जीरो के नीचे निकले, हालांकि देखिएगा यहां पर और भी काफी सारी चीजें होती हैं कि देखिए दोस्तों जब यहां पर ये डबल टॉप टाइप का ये बनाता है तो आप यहां पर भी इसको एग्जिट कर सकते थे, यानी कि देखिए यहां पर जब बेरिश एंगल्फिंग इस जगह पर हुई है तो आप यहां पर डेफिनेटली एग्जिट कर सकते थे, क्योंकि यहां पर देखिएगा एक गिरावट आती हुई दिखाई पड़ती है। बट अगर आप देखिएगा थोड़े इस तरीके के इन्वेस्टर हैं जो थोड़े लॉन्ग टर्म के लिए इसमें बने रहना चाहते हैं, तो आप खुद देख सकते हैं कि यहां पर देखिए जब ये इस जगह पर आया तो यहां पर भी आप इसको एग्जिट कर सकते हैं इस जगह पर, जहां तकरीबन ये आपको 95 के लगभग देखने के लिए मिलेगा। और तकरीबन आपने बाय कहां किया था, तकरीबन तकरीबन 84 के लगभग। पर बहरहाल हर कोई इन्वेस्टर चाहता है कि उसको एक अच्छे खासे यहां पर देखिएगा अपनी इन्वेस्टमेंट पर रिटर्न देखने के लिए मिले, तो आपको थोड़ा सा यहां पर देखिए कैंडल्स को समझना होता है। मैं आपसे ये नहीं कहूंगा कि देखिए आप यहां पर जीरो की लाइन पर ऊपर निकलते हुए तब खरीदिए और जब ये इससे नीचे निकले तब आप यहां पर एग्जिट करिए, क्योंकि यहां पर देखिएगा आपको कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग जरूर करनी चाहिए, क्योंकि वहीं पर देखिएगा आपको एक अच्छा मुनाफा बनाने का मौका मिलता है। वहीं पर देखिए अगर निफ्टी से कंपेयर करते हैं, अगर हम देखते हैं तो डेफिनेटली आप इस चीज को जान पाएंगे कि यहां पर अब ये दोबारा से जीरो के ऊपर आ रहा है, यानी कि निफ्टी के कंपैरेटिवली ये stock काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है और यहां पर एक बाई अपॉर्चुनिटी बनती है Motherson Sumi में। वहीं इसकी ऑप्शन चैन को भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों 120 पर यहां पर 13 लाख से ज्यादा का ओपन इंटरेस्ट क्रिएट है, जहां पर तकरीबन 1,82,000 के लगभग आज की तारीख में देखिएगा कॉल राइटिंग हुई है।
तो दोस्तों यहाँ पर ये एक रेजिस्टेंस इसके लिए साबित हो सकता है। बहरहाल आपके लिए यहाँ पर एक खरीदारी की अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली बन चुकी है। जीरो के ऊपर ये निकल चुका है और आपको बिल्कुल भी ये सोचने की जरूरत नहीं है कि आपको कहाँ खरीदना है। आप डेफिनेटली इसको खरीद सकते हैं और यहाँ पर तब तक बने रह सकते हैं कि जब तक आपको यहाँ पर अगला कोई रिवर्सल ना दिखाई दे। फॉर एग्जाम्पल जैसा कि मैंने आपको बताया कि पीछे अगर आप जाकर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए अगर आपने खरीदा था तो तकरीबन आप इसको यहाँ पर लो पर बेच सकते थे, जो तकरीबन यहाँ पर 98 के लगभग था, चूंकि यहाँ पर एक हमारी बेरिश एनगल्फिंग हुई थी। तो बेसिकली मैं इस तरीके से यहाँ पर कैंडल स्टिक्स के पैटर्न से अपनी पोजीशन निर्धारित करता हूं, तो आपको भी इस तरीके की चीज़ों को यूज़ करना चाहिए। साथ ही देखिएगा अगर हम यहाँ पर आरएसआई पर देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तकरीबन 40 से यहाँ पर ये फिर से ऊपर की तरफ निकल गया है, ऊपर 60 के लगभग ये जाता हुआ दिखाई पड़ेगा। यानी कि देखिए दोस्तों अभी अगर आप इसको देखेंगे तो मैं पॉसिबली मुझे लगता है कि अभी ये जो पीछे एक इतनी बड़ी रैली हमको देखने के लिए मिली थी, जब देखिएगा इसने 60 के लगभग यहाँ पर देखिएगा एक सपोर्ट लिया था यहाँ पर 60 के आरएसआई पर, और उसके बाद 60 के आरएसआई पर सपोर्ट लेने के बाद यहाँ पर देखिएगा एक अच्छी खासी रैली हमको देखने के लिए मिली है। तो बहरहाल अभी यहाँ पर देखिएगा 54 के लगभग इसका आरएसआई चल रहा है, 60 के लगभग ये जरूर जाएगा और 60 पर अगर इसको रेजिस्टेंस देखने के लिए नहीं मिलता है तो दोस्तों यहाँ पर देखिएगा ऊपर 65 के आरएसआई के लगभग भी आप देखिएगा कि यहाँ पर ये यहाँ से ये ऊपर की तरफ निकलता है कि नहीं, क्योंकि देखिए दोस्तों यहाँ पर 60 और 65 के आरएसआई दोनों पर ही ये रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर सकता है। इसलिए मैं आपसे सिर्फ ये नहीं कहूँगा कि आप यहाँ पर सिर्फ एक सेटअप के ऊपर भरोसा करें, क्योंकि आपको यहाँ पर मल्टीपल सेटअप पर भरोसा करना चाहिए और उनको देखना चाहिए। तो यहाँ पर देखिएगा अच्छा खासी हमको तेजी तो देखने के लिए यहाँ पर मिल चुकी है और डेफिनेटली ये जो रैली है वो काफ़ी लंबी चलनी चाहिए और मुझे लगता है कि यहाँ पर ना तो ये सिक्सटी पर और सिक्सटी फाइव पर यहाँ पर दोनों में से कहीं पर भी रुकना नहीं चाहिए। और इसके ऊपर देखिए अगर ये सिक्सटी फाइव के ऊपर स्टे करता है तो डेफिनेटली यहां पर एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में ये चला जाएगा और एक बढ़िया तेजी हमको यहां पर देखने के लिए मिलेगी। वहीं बात करते हैं Hindalco के बारे में, तो दोस्तों यहां पर Hindalco का जो करंट मार्केट प्राइस है वो 176 के लगभग है और यहां पर इसका जो बावन वीक का हाई है, हाई है वो दो सौ इक्कीस रुपए का है। तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूँगा कि अगर आप इसको आरएस इंडिकेटर पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि अब ये भी देखिएगा कहीं ना कहीं ऊपर जाता हुआ हमको दिखाई दे रहा है, यानी कि जीरो के ऊपर निकलता हुआ दिखाई देगा और यहाँ पर एक अच्छा खासा वॉल्यूम भी बना है। बहरहाल ये अभी जीरो के ऊपर नहीं निकला है, यानी कि आपको एक ट्रेडिंग सेशन पर थोड़ा सा यहाँ पर मैं आपको कहूँगा कि अगर आप वेट भी ना करें तो आपको कोई ऐसी कोई खास ज़रूरत नहीं है, चूंकि यहाँ पर ये डेफिनेटली जीरो के ऊपर निकलेगा, यानी कि निफ्टी के कंपैरेटिवली Hindalco भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। इसके बारे में मैंने आपसे पहले भी बात करी थी और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक अच्छी खासी तेजी यहाँ पर ऑलरेडी बन चुकी है। तो यहाँ पर सिचुएशन ये है कि अगर आप इसको देखेंगे अगर आरएसआई पर जाकर तो देखिए 50 के आरएसआई के लगभग इसका देखिए यहाँ पर आरएसआई आपको देखने के लिए मिलेगा। बहरहाल ये 65 के लगभग जाते जाते कहीं ना कहीं हमको रेजिस्टेंस दिखाता है। तो अभी इसमें काफ़ी ज़्यादा जगह है जहां पर यहाँ पर देखिएगा अभी तेजी हमको काफ़ी ज़्यादा देखने के लिए मिलेगी। अगर ऊपर ये जो रेजिस्टेंस है तकरीबन 200 के लगभग ये इसको निकाल देता है तो डेफिनेटली यहाँ पर जो इसका बावन वीक का हाई है डेफिनेटली हम उसको तोड़ देंगे। तो यहाँ पर सिचुएशन आपको समझ में आई होगी। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो इसकी ऑप्शन चैन है, देखिए ऑप्शन चैन पर सिचुएशन ये है कि 170 पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, जहां पर सात लाख छप्पन हजार के लगभग पुट राइटिंग हुई है। 11 लाख से ज्यादा का ओपन इंटरेस्ट डेफिनेटली क्रिएट हो चुका है पहले से ही। तो वन एक सौ सत्तर अच्छा खासा यहां पर सपोर्ट है और यहां पर जो रेजिस्टेंस है वो कहां पर है तो आप खुद देख सकते हैं कि यहां पर 180 के लगभग आपको देखिएगा यहां पर कहीं ना कहीं एक अनवाइंडिंग देखने के लिए मिली है और जो कहीं ना कहीं इस चीज़ को दर्शाती है कि यहां पर जो रेजिस्टेंस फिलहाल अभी मौजूद है वो 180 पर है, 190 पर है और 200 पर है। लेकिन यहाँ पर जिस तरीके की इंडिकेशंस है वहाँ पर मुझे श्योरली लग रहा है कि इन दोनों स्टॉक्स के अंदर काफ़ी बड़ी तेजी और रैली आपको देखने के लिए मिलेगी और ये कंपैरेटिवली निफ्टी से अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन उसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप में मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू.